So hello friends, welcome back to our brand new video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को लिए लेके आ चुका हूं जियो का और एक नया apn सेटिंग। तो दोस्तों जो कि अगर आपके फोन में आप ये कर लोगे, अगर आपके फोन में इंटरनेट स्पीड 4G जैसा दे रहा है तो आपका फोन में ये सेटिंग करने के बाद आपका इंटरनेट 5G जैसा चलने लग जाएगा। तो दोस्तों ये apn सेटिंग को सेट करके आपका फोन में एकदम हाई स्पीड इंटरनेट का मजा आप ले सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप एक जियो सिम यूज करते हो और उसमें आपका इंटरनेट स्पीड बहुत ही कम है और आप ऑनलाइन गेम्स वगैरह भी खेलते हो और यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम में वीडियो वगैरह भी देखते हो, अगर आपका फोन में बहुत स्लो इंटरनेट स्पीड देता है तो आप ये सेटिंग जरूर कर लेना। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा एंड तक देख के ये जो सेटिंग्स मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ, सारा सेटिंग्स आपको फोन में अप्लाई कर लेना। और आप अगर हमारा चैनल पर पहली बार आया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि फ्रेंड्स मैं इस तरह का हेल्पफुल वीडियोस आप लोगों के लिए हमेशा ये चैनल पर डालता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स चलिए बिना टाइम गवा के वीडियो को शुरू करते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर जियो का apn सेटिंग को सेट करने के लिए सबसे पहले आपका फोन का जो मेन सेटिंग है उस पे आप लोगों को जाना है। जाने के बाद यहाँ पर SIM cards and mobile networks करके जो एक ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करना है। करने के बाद यहाँ पर आपको दो सिम दिखाई देगा, यहाँ से आपको जो जियो सिम है इसको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद फ्रेंड्स नीचे देखो एक्सेस पॉइंट नेम करके जो ऑप्शन है इसके ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। करने के बाद यहाँ पर आपको apn पे लेके आ जाएगा। तो आपका फोन में जो पहले से apn सेट था इसको यहाँ पर आपको रीसेट कर लेना है। रीसेट करने के बाद आपको यहाँ पर न्यू apn क्रिएट करने के लिए जो ऑप्शन है इसके ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। तो करने के बाद आपको एक एम्प्टी फॉर्म दे देगा यहाँ पर, जो फॉर्म पूरा खाली रहेगा और ये फॉर्म में जो जो मैं बताने वाला हूँ सारा यहाँ पर डाल के आप, आपको ये पूरा फॉर्म को फिलअप कर लेना है। तो फ्रेंड्स पहले जो नेम का ऑप्शन है इसके ऊपर आप लोगों को टैप करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है Jio 4G plus net. तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जियो का जे कैपिटल लेटर पे लिख लेना है। जियो लिखने के बाद एक स्पेस देना है और यहाँ पर 4G लिखना है। 4G का जी यहाँ पर कैपिटल लेटर पे होगा। उसके बाद एक स्पेस देना है और यहाँ पर प्लस लिख लेना है, प्लस का पी यहाँ पर कैपिटल लेटर पे होगा। तो यहाँ पर आपको जियो 4G plus लिख लेना है। उसके बाद एक स्पेस देना है और यहाँ पर आपको नेट लिख लेना है, NET। तो फ्रेंड्स यहाँ पर नेट का एन कैपिटल लेटर पे होगा, लिख के आपको यहाँ पर ओके कर देना है। देने के बाद फ्रेंड्स उसके नीचे है apn, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको स्मॉल लेटर पे लिखना है Jio Net. Jio Net लिख के आपको यहाँ पर ओके कर देना है।
देने के बाद फ्रेंड्स उसके नीचे है प्रॉक्सी, ये आपको नॉट सेट रखना है। उसके नीचे है पोर्ट, ये भी आपको नॉट सेट ही रखना है। आपको डायरेक्ट यूजर नेम के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लिखना है जियो बूस्ट नेट। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जियो का जे कैपिटल लेटर पे लिख लेना है। जियो लिखने के बाद एक स्पेस देना है और यहाँ पर आपको बूस्ट लिखना है। बूस्ट का बी यहाँ पर कैपिटल लेटर पे होगा। लिखने के बाद यहाँ पर एक स्पेस देना है और यहाँ पर आपको नेट लिखना है। नेट का एन यहाँ पर कैपिटल लेटर पे होगा। तो लिखने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ओके कर देना है। देने के बाद उसके नीचे है पासवर्ड, इसको आपको नॉट सेट रखना है। उसके नीचे है सर्वर, तो सर्वर पे आप लोगों को क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको स्मॉल लेटर पे लिखना है www.jio.co.in, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोग जियो का सर्वर यूज करने वाला है। तो लिख के आपको यहाँ पर ओके कर देना है। तो करने के बाद फ्रेंड्स नीचे कुछ ऑप्शन है जैसे कि M M S C, M M S proxy, M M S port, M C C and M N C. तो इनमें से कोई भी ऑप्शन को आपको छेड़छाड़ नहीं करना है। और M C C and M N C ये आपका खुद का एरिया का हिसाब से आपको फोन में सेट हो जाएगा। अलग अलग हो सकता है अलग अलग फोन में, क्योंकि हर कोई एक कंट्री पे नहीं रहता है, ठीक है। वो कंट्री का हिसाब से ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा आपको फोन में। तो इसको भी आपको बिल्कुल छेड़छाड़ नहीं करना है। नीचे आपको ऑथेंटिकेशन टाइप करके एक ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर टैप करके आपको PAP और CHAP यानी कि पैप और चैप ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद उसके नीचे है APN टाइप, यहाँ पर क्लिक करके आपको स्मॉल लेटर पे डिफॉल्ट लिख लेना है। लिख के आपको यहाँ पर ओके कर देना है। देने के बाद उसके नीचे है APN रोमिंग प्रोटोकॉल, यहाँ पर क्लिक करके आपको IPv4 oblique IPv6 को सिलेक्ट कर लेना है। उसके नीचे है APN रोमिंग प्रोटोकॉल, यहाँ पर भी आपको सेम IPv4 oblique IPv6 को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद फ्रेंड्स नीचे देखो BRR का ऑप्शन दिखाई देगा, तो यहाँ पर क्लिक करके आपको अनस्पेसिफाइड और LTE को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो अगर ये दो ऑप्शन सिलेक्ट करने के बाद आपका फोन में अगर APN सेव नहीं होता है तो आपको यहाँ पे सिर्फ अनस्पेसिफाइड ही सिलेक्ट करके रखना है। तो यहाँ पे मैं दोनों सिलेक्ट कर लिया। आप जो APN है इसको मेरा फोन में सेव कर लेना है। तो सेव करने के बाद जो आपने APN क्रिएट किया आपको फोन में, इसको आपको फोन में सिलेक्ट कर लेना है और आपको फोन को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है, ताकि जो APN आपने क्रिएट किया वो आपके फोन के साथ एकदम ठीक ठाक अटैच हो जाए। तो होने के बाद जब आप इंटरनेट चलाओगे तब देखना आपका इंटरनेट स्पीड पहले से कितना ज्यादा फास्ट हो गया है। तो आपका इंटरनेट स्पीड कितना अभी फास्ट हुआ है नीचे मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपको फ्रेंड्स इस वीडियो हेल्पफुल हुआ तो वीडियो को लाइक करके चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि फ्रेंड्स मैं आप लोगों के लिए ही इस तरह का हेल्पफुल वीडियोस हमेशा डालता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगला कोई नया वीडियो लेके। जय हिंद।